नमस्ते और उम्शंते आपको स्वागता आपके 294 दिन के इश्री वर्दान में परम्पिता परमात्मा आज हमें याद दिलाते है कि सेवा कैसे करनी है सेवा तो घर पे भी होती है आप बातचीत कर रहे होते किसी से वो भी प्रकार की सेवा ही है तो हम इस धर्ती पर क्यों आए है और उकी सेवा करने के लिए सेवा लेने के लिए नहीं तो देखे आज परम्पिता परमात्मा कहते के हैं स्वर्दान में बाबा केते हैं अपनी परिवर्तन द्वारा अपने परिवर्तन द्वारा नेरंतर विजय की अनुभूती करने वाले सच्चे सेवाधारी भवाधा सच्छा सेवधारी वही होता जो कि अपने आपको परिवर्तन करता है और उसको देख करके लोग चाते हैं कि उनके अंदर इच्छा जबती है कि वह भी परिवर्तन हो और वैसा सुख का और शांती का और खुशी का जीवन वेतीत करें वो तो विस्तार में बाबा कहते हैं जैसे निरंतर योगी बने हो निरंतर योगी मतलब की काम करते हुए बातचीत करते हुए किसी से परमात्मा याद रहे ताकि हम अवगुण को यूज करने के जगा गुणों को यूज कर पाएं जहां परमात्मा भूल जाता है जहां बाप चल नहीं तो पाप की जो हमारे अंदर लक्षन होते हैं, जो हमारे संसकार बने हुए पुराने हमारे इशा ग्रणा के वही निकल के आते हैं भार लक्षन अगर हम निरंतर योगी रहेंगे, जैसे कि आप biased कर रहे हैं जाए आप बरतन साफ कर रहे हो जाडू लगा रहे हो अपने इलमारी को साफ कर रहे हो कपड़ों को मिला रहे हूँ आप और चाहे आप घर का कोई भी कारे कर रहे हो तो उसमय कर परमात्मयाद है तो बीच में अगर कोई भी ऐसा विगनाता है तो उसमें आप सफल हो पाएंगे तो जैसे निरंतर योगी बने हो ऐसे निरंतर विजई बनो तो सच्चे सेवाधारी बन जाएंगे क्यूंकि विजई आत्मा जब हर संकल्प हर कदम में विजई का अनुभव करती है तो उनका ये परिवर्तन देख अनेक आत्माओं की सेवा स्वता होती है आपने कुछ सोचा और उसमें आपको विजई मिली आपने विजई प्राप्त करी समय लगा थोड़ा लेकिन आप अपने लक्षे तक पहुंच गए तो और आत्माई भी आपको देख करके कहरें इननने अपने जीवन को पुरा परिवतन कर लिया इनके जीवन में खान पान से लेकर रहेके बोल चाल चलने का सब तरीकर िका बदल चुका है जिस कारण से इनके जीवन में शान्ती सुख है घर में शान्ती है तो हम क्यों न करें यह उनकी मन में संकल कुटते हैं तो बाबा कहते हैं, देख अनेक आत्मों की सेवा स्वता हो जाती है, उनके नैन रूहानियत का अनुभव कराते हैं, आँखों से उनके अंदर लोग नी टपकता, लालच नी टपकता, वासना नी टपकती, लेकिन उनकी आँखों में देख करके और को लगता है कि मुझे भी ऐसी आँखे चाहिए, मतलब इतनी शान्त आँखे, शीतल आँखे, जिसके अंदर कोई भी दुख नहीं है, चिंता नहीं है, वैसी आँखे, तो वो कब हो आएगा, जब मन शान्त होगा, तो वो बाहर इस चहरे पे भी दिखाई देता है, तो परमात्मा चाहते हैं कि, अन कुछ बादा आई, तो आप पलड़ गए, आप किसी कि सयोगी बन रहे थे, कुछ प्रॉलम आई, आपने ब्लिकुल अपना रस्ताई बदल दिया, या आपने अपने जो वचन दिये हैं, उस पर ही चलते रहे, और आपने हर परिसिती में, आपने घुनों को इस समाल किया, ना कि अवगुणों को उस परिसिती को पार करने के लिए, उस कहते हैं चलन, तो चरित्रो का साक्षातकार कराती है, मस्तक से मस्तक मनी का साक्षातकार होता है, मस्तक से क्या दिखता है उनके, मस्तक मनी, चमक राय चरा इनका, कुछ ना कुछ तो पाया इन लोगों ने, आत आत्मा का जो प्रकाश तेज है, आत्मा का जो नूर है, वो है अव्यक्त, सूरत से सेवा करने वाली विशेश आत्मा को ही सच्चा सेवादारी कहा जाता है, तो सिर्फ बोलने वाले नहीं, जैसे मैं आप से बाते कर रहा हूं, शेर कर रहा हूं, वो तो एक बहुत छोटी सी स परिवदन लाकरके, और उकी जीवन में परिवरतन वो सबसे उंची सेवा है, परमात्मा के अनुसार, तो आप भी इस शुरेणी में आपाएं, इसके लिए आपको स्वागत है, प्रामकुमारी जी शुरि वेश्विदलमें जहां पर आकरके आप सीख सकते हैं, कि स्वद पर